बादी तुम आगया बड़ा भारत माता की नांदेड आणि महाराफ्ट्रचा सर्व बंदु भागिनिना गुडी पड़वाचा खोब खोब सुपेच्छा 2004 मदे मी पाड़वयाचा एक दिवस आदी ये थे आलो होतो आणि आज पाड़वयाचा शुप दिवसी मी आपना सरवाना भेटू सकलो हाच माला खूप आनद होतो मन्ज पर विराजमान यहां के लोग प्रिय मुक्यमंत्री हमारी पार्टी के अद्यक्ष सिमान दानवे जी सिमान रामदास अठवले जी सभी हमारे उमिदवार सभी वरिष्ट नेतागान भाजपा सिवसेना महा यूती के सभी वरिष्ट महानुभाव और विशाल संग्या में पदारे हुए नांदेड के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों मा रेणुका देवी की आशिर्वार प्राप्त भुमी गुरु गोविन सीजी की निर्वान स्थली तक्त सचखंड स्री हजूर अप्चल नगर साहब की धर्ती को मेरा शत शत नमान यही वो जगह है जिसने बाबा बंदा सी बहदूर को गड़ने में बहुत बड़ी भुमी काने भाई थी सात्यों गुड़ी पड़वा के इस पवित्र दीन एक बार फिर आप सभी को महराष्टे के सभी भाई बेहनों को मैं नमन करता हूँ आभार व्यक्त करता हूँ आप सभी के सैयोग से ही ये प्रधान सेवक पूरी निष्टा और इमानदारी के साथ एक समरद्द सुरक्षित नए भारत का निर्मान बिड़ा उठा पाया है साथियों हम जिस नए भारत का निर्मान करना चाहते हैं उसका वीजन स्पस्ट है लेकिन कॉंगरेज भारत को कहां ले जाना चाहती है ये भी देश के सामने अब आ गया है कॉंगरेज और उसके साथ ही भारत में दो प्रधान मंत्री चाहते हैं एक दिल्ली में और दूसरा जम्मु कश्मीर में है मैं जरा नांदेर के मेरे भाईयों बहनों को पूछना चाहता हूँ ये कॉंगरेज के महा गठबंदन के साथ ही जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्य मंत्री ओमार अब्दुला उनके पिताजी फारुक अब्दुला खुले आम कह रहे हैं कि देश में दो प्रधान मंत्री होने हैं मैं आप से पूछना चाहता हूँ क्या आपको ये मंजूर है आवाज कश्मीर तक जानी चाहिए क्या आपको ये मंजूर है आपको ये मंजूर है कॉंगरेज जम्मु कश्मीर से आफका का कानू हटाएगी ताकि आतंक्यों के सामने हमारे जवान लाचार हो जाए वो जूठे केश्व में उलज जाए क्या कॉंगरेज का ये बादा आपको स्विकार है क्या किसी हिंदुस्तानी को स्विकार हो सकता है देश का कोई वीर जमान इसको स्विकार कर सकता है कॉंगरेज पाकिस्तान से पैसे लेकर देश में अलगाव पैदा करने वालों से बाचित करना चाहती है क्या ऐसी बाचित आपको मंजूर है क्या कॉंग्रेस पाप कर रही है कि नहीं कर रही है कॉंग्रेस बारत के टुकडे टुकडे चाहने वाले देश द्रोहियों से जुड़े कानून को हटा कर उनको खूला लाइसंस देना चाहती है क्या नामदेड को महराश्ट को ये देश द्रो का कानून हटाना मंजूर है क्या मंजूर है क्या भाई और बैनो कॉंग्रेस दो है जो ये डकोसला पत्र बनाया है इसकी निव तो उसी दिन पढ़ गई थी जब सर्जीकल स्ट्राइक को ले कर इन्होंने देश के वीर जवानों के सामने सवाल उठाये थे जब एर्स्ट्राइक के इन्होंने सबूत मांगे थे जब 21 पार्टियों की महा मिलावट ने मोदी के खिलाब निंदा प्रस्ताव पारित किया था साथियों ये अजब स्थिती है आज देश में जो हालात है चाहे वो कश्मीर के हालात हो आतंकबाद हो नकसलबाद हो अलगावबाद हो ये आग कॉंग्रेस की लगाई हुई आग है एंडिये की सरकार उसको बुजाने में जुटी है लेकिन कॉंग्रेस और उसके महा मिलावटी साथी उस आग को और भड़काने के लिए साजी से रच रहे हैं साथ्यों आतंगवादी नहीं देश में ब्रस्टाचार को बढ़ाने वाली और उसे पालने पोशने वाली भी कॉंग्रेस ही रही है विशेश तोर पर सेना से जुड़े देश की सुरक्षा से जुड़े काम में मिलने वाली दलाली को इनको खासी पसंद है जितना बड़ा सोदा उतनी जादा मलाई जीव गोटाले से लेकर बाफोर से लेकर हेलिकॉप्टर की दलाली तक इनोंने बहुत खूब जंडे गाड़े है बाई और बहनो इटली के जिस मिशेल मामा को नामदारों ने बगा दिया था उसको और उसके दूसरे साथियों को ये चौकिदार दूबई से उठा कर लाया है अब कॉट में जो आरोपत्र दायर किया गया है उसमें उसने साप साप बताया है कि हेलिकॉप्टर की दलाली किसने खाई सोचिए एक परिवार एक बेटा एक दरबारी तमाम राजदार और एक मामा बाई और बेनों 2014 में आपके एक वोट ने इन सब को कड़ गरे में लाकर के खड़ा कर दिया है अब 2019 में आपका एक और वोट उन्हें असली जगर पर पहुँचाएगा वहाँ पहुचाएगा जहां आप इन प्रस्टाचारियों को देखना चाहते हैं आने वाले समय में देश का बरसो पुराना इंतजार खत्म होने वाला है भाई और बहनों कॉंग्रेस के कारणा में पीडी दर पीडी एक जैसे ही रहे हैं बलकि ब्रस्टाचार ही कॉंग्रेस में विरासत है आज नामदार परिवार जमानत पर बाहार है और कई पुर्व मंत्री कॉड कचरी के चक्कर लगा रहे है ऐसे ही कारणा में के चलते कॉंग्रेस पिछली बार चबवाली सीटों पर पहुँची और इस बार संकट और गंबीर है उनके लिए साथियों ये पहली बार देख रहा हूँ कि पाँच वर्ष बाद भी जनता में विपश के प्रती कॉंग्रेस के प्रती एनसी के प्रती शरत प्रवार की पार्टी के प्रती उनका जो गुशा है वो गुशा जरा भी कम नहीं हो रहा है इस गुशे ने कॉंग्रेस में अफरा तफरी मचा दी है हालात ये है कि कॉंग्रेस के नामदार ने माइक्रोस्कोब लेकर भारत में एक ऐसी सीट खोजी है जहां पर वो मुकाबला करने की ताकत रख सके सीट भी ऐसी जहां पर देश की मैजोरिटी माइनोरिटी में है मुकाबला भी ऐसा जहां जाते ही विरोधी दल को कहल देया कि मैं आपके विरोध में कुछ नहीं कहूंगा मैं अभी नांदेड में हूँ लेकिन अमेरिटी के लोगों से कहूंगा कि इसे याद रखे अपना ये अपमान भी याद रखे साथियों ये जो नई सीट नामदार ने खोजी है वहाँ पर कॉंग्रेस की क्या स्थिती है ये उन तस्वीरों से पता चलता है सोशल मीडिया में खूप चल रहा है जम नामदार वहाँ की सडकों पर निकले थे आपने वो तस्वीरे देखी है क्या सोशल मीडिया में देखा है ना कॉंग्रेस का जंडा किस कौने में है डूंडना पड़ता था कॉंग्रेस के राश्ट्रिय अद्धिस का जुलूस और कॉंग्रेस का जंडा खोजना पड़ता था ये हाल है कॉंग्रेस का चाहत क्यों कॉंग्रेस की हालत टाइटेनिक जहाज की तरह है यह हर एक नए दिन के साथ डूपती ही जा रही है कॉंग्रेस के साथ जो जो इस जहाज में बैठा था वो NCP की तरह या तो खुद भी डूप रहा है या उठूठूठूठ करके जान बचाने के लिए भाग रहा है जो आपके पडोस में हिंगोली से कांग्रेस सांसद महोदय है बेभी इस बार चुनाव नहीं लड़ रहे है सरत पवार्जी इस बार चुनाव नहीं लड़ रहे है उनके सिपा सालार प्रफुल पट्रिल भी चुनाव से भाग चुके है सात्यों ये सभी महानुभाव एक-एक करके मैदान छोड़ रहे महराष्ट में कॉंगरेस इतनी कमजोर हो चुकी है कि उसके पास जितनी संख्या में विदायक है उससे जादा तो गुट बने हुए है सब आप में आपस में ही लड़ भीड रहे है जब इस तरह की महा मिलावट हो तो क्या ये दल महराष्ट का भला कर पाएंगे वो अपने विकास की सोचेंगे या फिर महराष्ट के विकास की यहां महराष्ट में इन लोगों ने किस तरह एक आदर सोसाइटी बनाने की कोशिश दी थी शहीदों के परिवार को दोखा दिया था इससे तो नांदेड और पूरा भारत भली भाती परिचित है आप जानते हैं न वो कौन है पता है इस तरह के गोटालों पर नजर रखने के लिए ही हमारी सरकार ने रेरा कानून बनाया है एक ऐसा कानून जिसकी बज़े से गर खरीदने वालों की कमाई सुरक्षित हुई है उनकी बचत सुरक्षित हुई है देश भर में हजारों प्रोजेक्ट अब रेरा कानून से रजिस्टर है और पहले जिस तरह से काले धन का खेल होता था वो भी कम हुआ है इसका बहुत बड़ा फायदा हुआ है मद्यमबर को नव ज़वानों को सात्यों NDA सरकार ने पांच लाख रुपिय तक की आई पर इंकम ट्रैक्स जीरो करने का जो निरने लिया है वो भी नव ज़वानों के लिए बड़े फायदे लेकर आया है गर खर्च के लिए अपने कारियों के लिए अब उनके पास जादा पैसे बच रहे हैं लेकिन मैं देश के नवजवानों को मद्यंबर को कॉंग्रेस की साजित से फीड से आगा करना चाहता हूँ कॉंग्रेस ने साप कर दिया है कि वो देश के मद्यंबर को स्वार्थी मानते हैं लाल्ची मानते हैं इसलिए वो मद्यमबर्ग पर टेक्स का बड़ा बोज डालने का इरादा रखती है इतना टेक्स कि मद्यमबर्ग की कमर तूट जाए भाईयो भेनो आज मैं अनुबहु से कह सकता हूँ अगर देश को चलाने में सबसे बड़ी ताकत कहीं से मिलती है तो मद्यमबर्ग ये परिवारों से मिलती है वो काईदे कानून का पालन करते है वे सरकारी खजाने में अपने से जो भी बचता है देते हैं और इसी से देश चलता है ये कॉंग्रेस पार्टी मद्यमबर्ग को अपना दुश्मन मानती है आप हरान हो जाएंगे अभी कॉंग्रेस का एक दकोशला पत्र आया है पचास पचपन पन्नों का दकोशला पत्र आया है आने वाले पांच साल में उनके क्या मनसूबे है उसका सारा उसमें लिखान है पूरे मैनिफेस्टों में उनके पूरे दकोशला पत्र में एक बार भी मद्यमबर्ग शब्द नहीं है भाईयो बेहनों ऐसी कॉंग्रेस को आप माप कर सकते हैं क्या इसलिए कॉंग्रेस से सतर्क रहिए चोकिदार की तरह चोकनने रहिए साथ्यों कॉंग्रेस के इतियास को देखेंगे तो एक पैटरन दिखाई देती है जब ये पार्टी संकट में आती है तब जूथे वादों का एक पिटारा खोल देती है और बाद में गजनी बन जाती है आपको गजनी फिल्म याद है ना 2009 में इन्हों ने कहा कि किसानों के घर पर आकर समर्थन मुल्य पर अनाज खरीदा जाएगा अरे घर तो छोड़िये मंडी में भी वो अनाज नहीं खरीद पाए ये बीजेपी सेव सेना एंडिय की सरकार है जिसने लागत का डेज्च गुणा समर्थन मुल्य देने का वादा पुरा किया ये एंडिय की सरकार है जिसने देश के 12 करोड किसानों के खाते में हर साल 75,000 करोड पे सीधे जमान कराने का काम शुरू किया है सात्यों ये कॉंग्रेस वाले हर दकोसला पत्र में किसान को सीचाई से जोडने का वादा करते हैं लेकिन इनकी लटकाई निन्ना नवे बड़ी सीचाई परियोजनाओं को हमारी सरकार तेजी से पुरा कर रही है इन्होंने गरीबों को आरक्षन देने का भी बादा किया था लेकिन उसके बाद फिर गजनी हो गए सामान ने वर के गरीबों को दस प्रतिशत आरक्षन देने का काम किया तो ये चौकिदार ने किया वो भी बाकी किसी भी वर का हग चिने बना कोई भी छेर चार किये बिना किसी के हग को च्छुए बिना सारे समाज में प्रेम और सदभावगा का वातावर बनाय रखते हुए इतना बड़ा फैसला हम ने कर लिया बाई और भेनो कॉंग्रेस अपने वोर्ट बेंक के लिए ही काम करती है और चौकिदार की सरकार सब का साथ सब का विकास के लिए काम करती है OBC कमिशन को सम्विधान एक दर्जा देने का काम कॉंग्रेस नहीं कर पाई आपके चोकिदार की सरकार ने उस काम को भी पूरा किया इसी तरह बंजाला समाज को कभी कॉंग्रेस ने याद नहीं किया इंडिये की महा यूती की सरकार ने ही इस वर्ष के बजेट में गुमंतू समुधाय के लिए पहली बार वेलफेर डेवलप्मेंट बॉर्ड बनाने का फैसला किया है साथियों कॉंग्रेस वर ये महा मिलावटी अपने स्वार्थ के लिए जाती पंथ और संप्रदाय कोई भी खेल खेल लेते हैं करनाटक चुराव के दर्वान सिर्फ वोट के लिए उन्हों ने लिंगायत समाज के साथ क्या किया ये हम भूले नहीं है पवित्रक करतारपुर साथ कोरिडूर के साथ इन्होंने क्या सियासत की ये भी आप बली भाती जानते हैं बटवारे के समाई अगर कॉंग्रेस चाहती तो हमारे गुरुओं की दरोहर करतारपुर साथ हमारे पास ही रह सकता था लेकिन सिर्फ तीन-चार किलोमेटर की ही दूरी से गुरु साहब के पविश्ट साथान को इन्होंने दूर कर दिया तब अगर कॉंग्रेस की नीती सही रहती तो आज पाकिस्तान में करतारपुर साहब न होता और नहीं पाकिस्तान को ये खेल खेलने का मोका मिलता इसी तरह नांदेर और अमरुतर साहब से सीधी हवाई मार से जोडने की याद भी कॉंग्रेस एन्सीपी की सरकारों को कभी नहीं आई और न्सीपी के नेता तो एवियेशन मिनिस्टर हुआ करते थे मुख्यमंत्री उनके यहां हुआ करते थे लेकिन न कभी उनको नांदेर साहब और अमरुतर साहब को जोडने की इच्छा हुई उडान योजरा के जरिये ये काम भी हमारी सरकार ने किया है किसानों से पंदरा गुना दाल की खरीद हो या प्रधान मंत्री स्रमयोगी मानदन योजरा से यहां के कामगारों को पैंशन सुरक्षा कॉंक्रेस न्सीपी की सरकारों ने कभी नहीं सोचा यह काम भी हमारी सरकार ने किया है भाई और बहनों ये भी हमारी सरकार का सोभा की रहा कि उसे गुरू गोविंसी के 350 वे प्रकास परवकों देश और दुनिया में भव्य तरीके से मनाने का आउसर मिला इसी तरह इस वर्ष गुरू नानक देवजी के 550 वी जन्म जैन्ति को भी हमने दुनिया भर में दुम से दुमधाम से मनाने की तैयारी की साथियों देश की आस्था देश की संस्कूरति के समुरक्षन और सम्मान के प्रति एंडिये की सरकार ये चोकिदार पुरी तरह प्रतिवद्ध है 2014 में आपके वोट के कारण हम दसको पुराने गड़ों को भर पाए 2019 में आपके वोट से विकास का हाइवे बनेगा 2014 में आपके वोट के कारण पुराने भारत के काम करने के तोर तरीकों में बढ़लावाया 2019 में आपके वोट से हम एक नया भारत बनाने के दिशा में आगे बढ़ेंगे 2014 में आपके वोट से डिजिटल इंडिया से आपके जीवन को आसान बनाया 2019 में आपके वोट से डिजीटल इनिया हमारे मेक इन इंडिया और रोजगार निर्मान का मजबुत आधार बनेगा 2014 में आपके वोट के कारण आतंक बाद को मुहतोड जवाब मिला 2019 में आपका वोट आतंक बाद को खत्म करने में एक बहुत बड़ी भुमिका निभाएगा आने वाली 18 एप्रील को कमल के फूल के सामने बटन दबा कर आप इस चौकीदार को और मजबुत करेंगे इसी विश्वास के साथ मैं आप सबका आभार व्यक्त करता हूँ और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ आप जब कमल के फूल पर बटन दबाएंगे तो आपका वोट सीधा सीधा मोधी को मिलने वाला है आपका वोट सीधा सीधा मुझे मिलने वाला है और इसलिए भायो बैनो आज अब इतनी बड़ी तादाद में आप हमें आशिरवाद देने के लिए आए है मैं आपका अभार व्यक्त करता हूँ मेरे साथ बोलिए बोलेंगे मैं कहूंगा मैं भी आप कहेंगे चौकिदार मैं भी मैं भी मैं भी गाउं गाउं है शहर शहर है बच्चा बच्चा बड़े बुजुर्ग भी माता बहने गर गर में खेत खलिहान में बाग बगान में देश के अंदर सरहक पर भी डॉक्टर इंजिनियर शिक्षक प्रफेजर लोखख पत्रकार कलाकार भी किसान कामगार दुकानदार भी वकील व्यापारी भी चात्र चात्राएं भी भाईयो बहनो सारा देश चोकिदार सवासो करोर देश वासी चोकिदार भारतिये जनता पार्टी और हमारी महायूती को विजय जी बनाईए अता अपलेए दुशा किला सजब्वा फैंसी स्पेर पार्ट नवनमीन डिजयर चे फैंसी एलिड, फैंसी मीटर, हैंडल बेट लाइट, एंडिकेटर, फूटरेश, एंडल बेट मीटर, फैंसी लिवर, एलियडी पत्ती, टूविलर रिमॉट किट उपलब्द नमनमीन आकर्षक डिजाइन चे, फैंसी पार्ट मिलना चे एक में उठीकान, एक वेल अवश्य भेट द्या, टॉप अर्टो मोबाईल हिंगोली गेट ना देड़